हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम करने जा रहे हैं हमारे mathematical physics का एक क्वेश्चन, जो कि ये इंटीग्रेशन करना है हमको at z mod z equal to two. Mod z equal to two मतलब ये जो रेडियस होगा इस कर्व का वो टू यूनिट्स का होगा, जैसे कि वन टू ओरिजिन से बनेगा क्योंकि z माइनस ज़ीरो है तो ओरिजिन से टू रेडियस का बनेगा हमारा सर्कल। तो इस प्रकार के कभी भी क्वेश्चन आते हैं तो सॉल्व कैसे करते हैं, देखो कई प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं हम इंटीग्रेशन। एक होता है सिंपल पोल। सिंपल पोल में क्या होता है, उसका अलग फॉर्मूला होता है। सिंपल पोल मतलब क्या होता है, सिंपल पोल का मतलब ये होता है कि ये जो पोल क्या होता है, पहले तो ये समझो पोल क्या होता है। पोल वो होता है जिसमें किसी, जैसे कि जो नॉट डिफाइन आ रहा हो, जैसे कि वन अपॉन ए अगर मैं बोल रहा हूँ तो इसमें पोल पॉइंट क्या है, पोल पॉइंट वो है जहाँ पर ये नॉट डिफाइन हो रहा हो। जैसे कि अगर मैं a equal to zero put कर दूँ अगर मैं, तो ये वन बाय ज़ीरो बन गया ना, one by zero not define होता है, तो इसको पोल कहते हैं। तो जैसे कि अगर नीचे लिखा हुआ है one by one minus x, ठीक है, तो इसका पोल क्या है, पोल पॉइंट क्या है, इसका पोल पॉइंट ओनली सिर्फ एक है। मतलब अगर तुम इसको ज़ीरो को इक्वेट करोगे, क्योंकि तुम्हें डिनोमिनेटर पे ज़ीरो चाहिए ना, तो इसको ज़ीरो को इक्वेट करोगे तो x इक्वल टू क्या आ जाएगा तुम्हारा, प्लस वन। लेकिन अगर मैं यहाँ पे स्क्वायर लिख दूँ तो इसके रूट्स क्या क्या होंगे, तो इसके रूट हो जाएंगे one minus x equal to zero. तो देखो जितनी पावर होती है उतने रूट्स होते हैं, तो इसके रूट वन कॉमा वन हो जाएंगे। देखो सेम रूट है लेकिन दो आएंगे क्योंकि पावर दो है, तो ऑर्डर ऑफ टू, तो इसके दो ऑर्डर हो गए। तो ऐसी अलग-अलग क्वेश्चन को डील करने का अलग-अलग तरीका होता है। इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है, पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि इसमें ऑर्डर ऑफ पोल कितना है। जैसे कि यहाँ पे अगर z इक्वल टू तुम माइनस वन पुट करोगे तो minus one plus one zero, power कितनी है थ्री, मतलब यहाँ पे माइनस वन अगर तुम पुट कर, पुट कर रहे हो तो लेकिन पावर थ्री है, तो मतलब minus one minus one minus one, तो कितने ऑर्डर का है ये, कितने, ये पोल कितने ऑर्डर का है, तीन ऑर्डर का है। सेम रिपीट हो रहा है ना, सेम रिपीटेशन, वो ऑर्डर कहलाएगा इसका, तीन ऑर्डर का है ये, ठीक है, तीन ऑर्डर का है। जब भी ऑर्डर्स में हो, अगर सिंपल पोल है सिंगल ऑर्डर का तो अलग फॉर्मूला होता है, डिफरेंट ऑर्डर का पोल है तो ये फॉर्मूला होता है इसका, इसमें एन हमारा ऑर्डर दर्शा रहा है और ए वो पॉइंट है जहां पर ये नॉट डिफाइन हो रहा हो। तो अगर हम इसको लिखेंगे, ये लिमिट है, लिमिट z टेंड टू क्या, क्या रखने पर ये जीरो होगा, minus one, minus one, one upon n क्या है, ऑर्डर, कितनी, कितना ऑर्डर है इसका, थ्री ऑर्डर है, ठीक है। तो थ्री माइनस वन का फैक्टोरियल Differentiation of order n minus one, n minus one होता है three minus one upon d z three minus one. Z क्या है, z तो हम z ही रखेंगे, माइनस ए क्या है, माइनस वन हमारा, ए क्या है, पोल पॉइंट माइनस वन, जैसे माइनस वन रखोगे तो ये प्लस वन बन जाएगा, और n है हमारा ऑर्डर, तो ऑर्डर तो थ्री है। एफ जेड ये फंक्शन है हमारा, z e की power z t upon z plus one की होल क्यूब, ये हमने फॉर्मूले में पुट कर दिया है। अब क्या करेंगे हम, थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं, limit z tend to minus one, one by two factorial, two factorial two ही होता है, ये हो गया d two upon d z two, और ये इससे ये पूरी टर्म कैंसिल, तो अंदर क्या बचा z e की पावर z t. तो बस अब आपको कुछ नहीं करना, अब आपको सिर्फ इसको डिफ्रेंशिएशन करना है डबल टाइम्स, क्योंकि सेकेंड ऑर्डर डिफ्रेंशिएशन है, और डिफ्रेंशिएशन करके z की वैल्यू माइनस वन पुट कर देनी है, आपका रेजिड्यू आ जाएगा। रेजिड्यू आने के बाद इंटीग्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है, जितने भी आप इंटीग्रेशन करोगे उसको सॉल्व करने का तरीका होता है two pi I into sum of sum of residue, residue. तो ये जो भी हम कर रहे हैं, हम रेजिड्यू निकाल रहे हैं, रेजिड्यू जो हमारा आएगा वो यहाँ पे रख देंगे। अब जैसे कि इसमें तो सिर्फ वन है, मान लो यहाँ पे z plus two भी हो जाता, तो ये तो देखो इसका वन ऑर्डर है, है ना, तो इसका तो आंसर माइनस टू, मतलब एक और एक तो माइनस वन पे रेजिड्यू आ रहा है, एक माइनस टू पे रेजिड्यू आ रहा है, माइनस टू पे भी रेजिड्यू आ रहा है, तो बस जैसे हम इसका, इसका रेजिड्यू निकाला है, ऐसे ही एक बार सिंगल पॉइंट वाले फॉर्मूले से रेजिड्यू निकालते और दोनों रेजिड्यू को जोड़ के यहाँ इस फॉर्मूले में हम पुट कर देते। तो ये फॉर्मूला होता है रेजिड्यू, ये इंटीग्रेशन का, इंटीग्रेशन का ये फॉर्मूला होता है two pi I into sum of residue. तो हम ये रेजिड्यू निकाल रहे हैं, अब ये हमें सॉल्व करना है और ये यहाँ पे पुट कर देना है बस सिंपली। तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे हम, आ, सिर्फ अभी हम इसको डिफ्रेंशिएशन करते हैं, बाद में यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है।